नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj_teach में। दोस्तों, हम लोग देखेंगे कि बिहार अमीन के बारे में कुछ अपडेट देखेंगे और इसका आखिर ज्वाइनिंग कब तक फाइनल होगा उसके बारे में जानकारी लेंगे। और देखिए यहाँ पर कल के आप लोगों ने पेपर में देखा होगा, अठारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के पेपर में आप लोगों ने देख चुके होंगे कि इसमें सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट के बारे में जानकारी दी गई है कि इसका कब तक बहाली होगा। इस पर सरकार जो है बहुत ही अलर्ट है और जल्द ही इसकी बहाली प्रक्रिया समाप्त करेगी। तो देखिए यहाँ पर डेट दिया है अठारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, कल का आप लोगों ने पेपर ज़रूर देख लिया होगा। तो इसके बारे में हम लोग कुछ बात करेंगे। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बिहार में किसी प्रकार का भी बहाली निकलता है, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, सबकी जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि राजस्व भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत कुमार ने कहा है कि पाँच सौ छप्पन राजस्व अधिकारी और सत्रह सौ सड़सठ नियमली अमीन की सेवा विभाग को प्राप्त हो चुकी है। नवंबर तक इतना राजस्व कर्मचारी को विभाग को इतना कर्मचारी मिल जाएंगे, जिसमें जो है आपको सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट, जिसमें सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट आपका अमीन का शामिल है। सत्रह सौ सड़सठ पोस्ट अमीन का शामिल है। तो इसमें कहा गया है कि नवंबर तक आपकी मतलब जो प्रक्रिया है पूरी की जाएगी। तो जहां तक उम्मीद है कि नवंबर लास्ट से आपकी प्रक्रिया जो रुकी हुई है वो यहाँ पर आप लोगों ने रिजल्ट और रैंक देख लिया है। रिजल्ट और रैंक देखने के बाद में आप लोगों को काउंसलिंग के लिए नवंबर के लास्ट वीक या दिसंबर के फर्स्ट वीक में बुलाया जा सकता है। तो जो कल का ये अपडेट था उसके बारे में, कल के अपडेट के बारे में हमने बताया है। और इसके बारे में बात करेंगे कि देखिए आप लोग काउंसलिंग के बाद, काउंसलिंग जैसे ही होगा, काउंसलिंग के बाद आप लोग का ज्वाइनिंग कराया जाएगा, मेरिट निकाला जाएगा। तो इससे पहले आप लोग अपना सारा डॉक्यूमेंट क्लियर कर लीजिएगा और किसी आपके किसी प्रकार का भी डॉक्यूमेंट में गलती होगा तो आप लोग उसका सुधार कर लीजिएगा, क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट में कुछ भी गलत रहेगा तो आप लोग का क्या होगा कि डॉक्यूमेंट में आप लोग को छांट दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग अपने जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं सारे बनवा लीजिएगा। और डॉक्यूमेंट्स पर हमने एक वीडियो बनाया है, आप लोग चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। तो और अगर कोई अपडेट मिलता है तो हम आपको पुनः बताएंगे और पुनः वीडियो में लेकर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको और किसी प्रकार का सहायता चाहिए या कोई भी सवाल पूछना होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, हम कोशिश करेंगे कि उसका रिप्लाई दिया जाए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।